कर्क यानी कैंसर राशि वालों के लिए राहु का इस साल में जो गोचर है ना, आपकी गुडविल को प्रभावित कर रहा है। पहले चार महीने तक जो बृहस्पति हैं किस्मत के घर से निकल रहे हैं, शनि का ढैया आपको परेशान करने वाला है, पैसे की बरकत जो है ना खत्म सी होती हुई दिख रही है। पति पत्नी के बीच में समन्वय के थोड़े आसार कम दिख रहे हैं। स्टूडेंट्स के लिए एवरेज साल, हर सोमवार को पंचामृत बनाना है, को ढैया की नेगेटिविटी से भी रक्षा करेगा। नववर्ष 2023 की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। ईश्वर करे ये साल आपको निरंतर प्रगति के पथ पे लेके जाए। नए साल के मौके पे मैं लेके आया हूं नए साल का आपके लिए बहुत ही विशेष राशिफल। ये विशेष किस तरह से है? ये विशेष इस तरह से है क्योंकि इस राशिफल में आपको पूरे के पूरे 12 महीने यानी जनवरी से लेके 31 दिसंबर तक का आपकी राशि के अनुसार कंप्लीट विवरण बताया जाएगा। इसमें आपको यह जानने को मिलेगा कि यह साल आपके लिए अच्छे से अच्छे मौके किन समय में लेके आ रहा है। आपको यह भी जानने को मिलेगा कि इस साल में अगर चैलेंज आएंगे ये कब आएंगे, यानी पूरे साल में जितने भी उतार चढ़ाव आएंगे ना, ये इस राशिफल में आपको कंप्लीटली पता चल जाएंगे। ऐसी जानकारी अगर आपके पास हो ना तो आप अपने लाइफ को, आने वाले साल को बहुत अच्छे से प्लान कर पाओगे। वो कहते हैं ना, failing to plan is actually planning to fail. यानी अगर आपके पास किसी भी तरह की कोई योजना नहीं है तो दरअसल आप फेल होने की ही योजना बना रहे हैं। तो सारा साल आपके लिए अच्छा रहे, एक योजनाबद्ध तरीके से आप आगे बढ़ते रहें, उसके लिए मैं आपकी विशेष आपकी राशि के अनुसार ये राशिफल लेके आया हूं। नमस्कार, मेरा नाम है योगेश शर्मा, स्वागत है आपका happy life with Yogesh Sharma में। और दोस्तों, इस राशिफल में आगे बढ़ने से पहले विनम्र निवेदन कि अगर अभी तक आपने अपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब जरूर करिएगा और बेल बटन दबाना न भूलिएगा। तो ये वीडियो जो है ना, ये हम डेडिकेट कर रहे हैं कर्क यानी कैंसर राशि वालों के लिए। विशेष सूचना कि ये वीडियो जो है ये उन लोगों के लिए जिनकी कर्क चंद्र राशि है, ना के लग्न राशि। यानी अगर आपके चंद्रमा बर्थ चार्ट में कर्क राशि में है तो ये 2023 का जो राशिफल है ना, ये वीडियो स्पेशली फिर आपके लिए है। तो इस साल की जो शुरुआत है ना, ये आपके शनि के ढैया से होने वाली है। 17 जनवरी से जब शनि का राशि परिवर्तन होगा, ये राशि परिवर्तन में शनि आपकी राशि से आठवें घर में आ जाएंगे और इसको अष्टम स्थान ढैया बोला जाता है। यानी ढाई साल के लिए करीबन 2025 की मार्च महीने तक का जो समय है ना, ये आपके लिए एक एडवर्स समय कहलाता है। इस समय में स्पेशली जब शनि जो हैं आपके चंद्रमा से आठवें घर में, आपकी राशि से आठवें घर से निकल रहे हैं ना, ये अलग-अलग तरह से दिक्कतें देते हैं। कैसी दिक्कतें?
ये शनि सबसे पहले तो जो पास्ट में गलतियां हुई होती हैं ना, वो तर के ऊपर आ जाती हैं, दुनिया को दिखनी शुरू हो जाती हैं। और ये गलतियां अगर काम कारोबार या किसी मैनिपुलेशन से संबंधित होगी तो ये और दिक्कत देने जा रही हैं। उसका रीज़न है राहु का इस साल में जो गोचर है ना, ये आपकी गुडविल को प्रभावित कर रहा है। तो ये संभावना बनेगी कि इस साल के मध्य से लेके इस साल के एंड तक किसी ना किसी तरह से सरकार से परेशानियां, किसी ना किसी तरह से आपके बॉसेस से आपको परेशानियां, या जो लोग व्यापार में हैं उन लोगों को अपने सप्लायर से या व्यापार में जो भी लोग इनको चीज़ें सप्लाई करते हैं उनसे किसी ना किसी तरह के डिफरेंस ऑफ ओपिनियन या दिक्कतें या लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। हालांकि साल की शुरुआत से पहले चार महीने तक जो बृहस्पति हैं ये किस्मत के घर से निकल रहे हैं, इसलिए पहले चार महीने किस्मत का कोई नुकसान नहीं बल्कि फायदे भी देखने को मिलेंगे। और साल के मध्य में यानी 22 अप्रैल ऑनवर्ड्स जब बृहस्पति आपके टेंथ हाउस में आएंगे तो काम कारोबार की एक्सपेंशन को लेके जितनी योजनाएं आपने बना रखी होंगी वो अब धरातल पे आएंगी, वो आपको स्पष्ट होती हुई, फ्रूटफुल होती हुई दिख जाएंगी। लेकिन इस साल में आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है अपने पैसे की संभावनाओं को लेके। किस तरह से इस साल को अगर हम सेगमेंट्स में बांटें यानी प्रोफेशन और फाइनेंसेस, तो इस संदर्भ में शनि का ढैया आपको परेशान करने वाला है। लोगों से दुश्मनी, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन या आपके धन का कहीं फंस जाना, ये आपको परेशान कर सकता है। पैसे की बरकत जो है ना, ये आपको बड़ी खत्म सी होती हुई दिखेगी। आपको लगेगा कि पैसा कब आ रहा है कब जा रहा है पता ही नहीं चल रहा है, हाथ में पैसा है नहीं लेकिन सारा दिन जो है आप पैसे को मैनेज करते ही आपका निकल जाता है। और स्पेशली इस साल में क्या होगा कि आपको लगातार पैसे को बढ़ाने के साधन जुटाने पड़ेंगे, नहीं तो साल के एंड तक आपको पैसे की तंगी देखने को मिल सकती है। और अगर हम सेहत की बात करें तो शनि के ढैया की वजह से आपको पैरों में दिक्कत, घुटनों की ट्रबल या चलने फिरने में कोई दिक्कत या ड्राइविंग के दौरान किसी तरह की चोट लग जाना, ये चीज़ें संभव हो सकती हैं। और स्पेशली आपका जो गर्दन से ऊपर का एरिया है ना, इसमें किसी ना किसी दिक्कत जैसे कि दाढ़ या दांत की दर्द, आईज़ की या कानों की ईएनटी की ट्रबल या सर दर्द का होना, इवन शरीर का बहुत ज़्यादा ड्रेन्ड आउट रहना, थके रहना, ये चीज़ें बहुत हावी हो सकती हैं। काम में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होने की वजह से आपका ब्लड प्रेशर भी जो है ना आपके लिए एक परेशानी का सबब बन सकता है। रिश्तों नातों की बात करें तो यहाँ पे पति पत्नी के बीच में समन्वय के थोड़े आसार कम दिख रहे हैं। पति पत्नी जितना एक दूसरे को इज्जत देंगे, जितना एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू की कद्र करेंगे, यह साल उतना ही उनके लिए अच्छा रहेगा। हालांकि इस साल में आप ये भी पाएंगे कि आपके जो परिवार वाले हैं ना, हर किथ एंड किन में, हर जगह पे, हर उतार चढ़ाव में, हर आंधी तूफान में आपके साथ खड़े हैं, यानी परिवार का पूरा साथ मिलेगा। लेकिन फिर भी पति पत्नी के बीच में या अगर आप पार्टनर्स हैं तो आपके बीच में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन देखने को मिल सकता है। रही बात स्टूडेंट्स की, स्टूडेंट्स के लिए ये जो साल है ना, ये एक एवरेज साल है।
एवरेज साल किस तरह से है, जितनी मेहनत उतने नतीजे। मेहनत से ज्यादा नतीजे भूल जाइए, लेकिन इतना भी पक्का है कि मेहनत से कम नतीजे भी नहीं आएंगे। यानी आप इस समय में कहते हैं ना, जितना गुड़ डालते रहोगे उतना ही मीठा बनता रहेगा। तो आपको उपाय क्या करने हैं इस साल में, मैं आपको कुछ विशेष उपाय दे रहा हूं, जिन उपायों से ना पैसे की बरकत में कमी आएगी, ना ही आपके लोगों से संबंध बिगड़ेंगे और ना ही जीवन में कोई ग्रॉस नुकसान होने के योग बनेंगे। तो ये उपाय आपके लिए है बड़ा ही विशेष। इस उपाय में आपने क्या करना है, हर सोमवार को आपने शिव मंदिर जाना है, पंचामृत बनाना है, यानी दूध, दही, देसी घी, शहद और शक्कर, इन पांचों चीजों को मिक्स करिए और हर मंडे रूटीन से आप शिवलिंग पे अर्पण करना शुरू करिए। ये उपाय आपके लिए एक जबरदस्त उपाय है और स्पेशली आपको बिना गिने हुए महामृत्युंजय मंत्र का जप करते ही रहना है। आते जाते, उठते बैठते, यहाँ पे सोमवार की कोई शर्त नहीं है, सारा दिन रोज भी आप इसको कर सकते हैं। ये आपको ढैया की नेगेटिविटी से भी रक्षा करेगा और इस साल में आपको मिलने वाली सारी संभावनाओं के द्वार भी आपके लिए खोलेगा। तो ये था 2023 में कर्क राशि वालों का वर्ष का पूरा हाल। मैं आशा करता हूं इससे लाभ लेके आप पूरे साल को प्लान कर पाएंगे। नव वर्ष की आपको एक बार फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो बहुत जल्द मिलते हैं नए टॉपिक नए विषय के साथ। अपना खूब ध्यान रखिएगा। नमस्कार।
3RD EYE NEWS TV देख रहे सारे दर्शकों को मेरा यानी योगेश शर्मा का हार्दिक अभिनंदन। दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर हूं और वास्तु स्पेशलिस्ट हूं और इस माध्यम से मैं आप तक एस्ट्रोलॉजी और वास्तु की कुछ ऐसी जानकारी लेके आऊंगा जो पक्के तौर पे आपके जीवन में बहुत सारी वैल्यू ऐड करने जा रही है। जो नॉलेज अपने प्योर रूप में आप तक पहुंचे वो आपके जीवन में वैल्यू ऐड करेगी और जो नॉलेज मैनिपुलेटेड वे में मिलेगी वो आपके जीवन को वहमों में डालेगी। तो मेरी एक पूरी कोशिश रहेगी कि नॉलेज को अपनी प्योर फॉर्म में आप तक लेके आऊं, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी की और वास्तु की जो नॉलेज है ना, ये आप लोगों की ट्रबल शूटिंग के लिए बनी है, ना कि आप लोगों को वहमों में उलझाने के लिए। तो मेरे साथ जुड़े रहिएगा और इस माध्यम से मैं हमेशा आपके लिए लेके आऊंगा एस्ट्रोलॉजी और वास्तु के कुछ ऐसे सत्य, कुछ ऐसे फैक्ट्स जो आपके जीवन को रोशनी से भरेंगे और आपको लेके जाएंगे तरक्की की तरफ। तो एक बार फिर से मेरा आपको हार्दिक अभिनंदन।